हेलो गाइस, आपका स्वागत है physics PYQ for NEET JEE and CBSE में। अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।
अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है मेरे भाई, a body starts from rest. एक बॉडी है रेस्ट से स्टार्ट करती है, इसका मतलब इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, याद रखना है। The ratio of distance travelled by the body during third and fourth second, third और फोर्थ सेकंड के केस में जो डिस्टेंस ट्रेवल करी होगी इस बॉडी ने, उनका रेशियो निकालना है। Distance travelled in third second and fourth second का जो है हमें रेशियो निकालना है। Distance travelled in nth second का क्या फॉर्मूला होता है मेरे भाई, एस एन एच क्या होता है, ये होता है u plus a by two into two n minus one. किसी को अगर ये समझ में नहीं आता ये वाला कॉन्सेप्ट तो मुझे कमेंट करके बताओ, मैं इसको इतने सिंपल वे में समझाऊंगा, बहुत ही सिंपल वे में समझ में आ जाएगा, बहुत आराम से समझ में आएगा। किसी को अगर ये समझ में नहीं आता कि भाई ये कैसे निकालते हैं, इसको समझते कैसे हैं, एक्चुअल में बच्चों को ये समझ में ही नहीं आता कि ये एनएथ का मतलब क्या है। चलो मैं इस क्वेश्चन को करता हूं, उसके बाद समझाऊंगा, थोड़ा सा समझाऊंगा। अगर उसके बाद भी नहीं समझ में आता तो मेरे भाई आप जो है कमेंट कर देना, मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, बेफिक्र रहो। बस वीडियो को इसको ध्यान से देखो, क्वेश्चन को ध्यान से समझो। Distance travelled in nth second होगा u plus a by two, two n minus one. Clear है? अब ये बोला distance travelled in third second, तो ये इनिशियल वेलोसिटी जीरो पर है भाई, रेस्ट पर है, देखो दिया हुआ है बॉडी स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, तो u जीरो हो जाता है। इसके बाद a by two, two into third second, यानी कि ये n की वैल्यू बनेगी आपकी, n यहां पर थ्री सेकेंड, तो थ्री माइनस वन कितना हो गया ये a by two, six minus one, इसका मतलब five a by two. Clear है? Similarly distance travelled in fourth second हम निकाल सकते हैं। Distance travelled in fourth second ये क्या हो जाएगा, ए बाई टू, चार दूनी आठ, डायरेक्ट कर लेते हैं, two into four minus one, चार दूनी आठ में से गया सात, सेवन ए अपॉन में टू, सेवन ए अपॉन में टू। क्लियर है? इसने बोला है the ratio of distance travelled by the body during third and fourth second, third और फोर्थ सेकंड का रेशियो निकालना है, डिवाइड कर दो भाई, डिवाइड कर दिया, ए बाई ए से ए उड़ गया, टू से टू उड़ गया, तो पांच बटे सात बचा, आपको मिला पांच बटे सात।
पाँच बटे सात। अब इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है क्योंकि ये जो ऑप्शन हैं गलत लिखे हुए हैं। पाँच बटे सात। ये ऑप्शन तब है जब रेशियो निकालेंगे फोर्थ सेकंड और थर्ड सेकंड का। ठीक है, क्योंकि बहुत सारी जगह पर क्वेश्चन जो है वो यही है। The ratio of distance travelled by the body in by the body during fourth second and third second. बहुत सारी जगह आप देखोगे इस क्वेश्चन को तो क्वेश्चन यही है, फोर्थ सेकंड और थर्ड सेकंड के बीच में जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड हुआ उनका रेशियो निकालना है, तो वो सेवन बाई फाइव होता है। इसीलिए यहाँ पर ये सेवन बाई फाइव लिखा रह गया। जब ये क्वेश्चन लिखा गया या जहाँ से भी ये प्रिंट किया गया, इसको यहाँ ध्यान नहीं दिया, ये फोर्थ यहाँ आना था, थर्ड यहाँ आना था, ध्यान रखना, तो कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड और फोर्थ का जब रेशियो निकालेंगे तो वो होगा five by seven, five by seven. ठीक है मेरे भाई, ये ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है फाइव बाई सेवन जो है वो रेशियो है। अगर फोर्थ और थर्ड के बीच में जो रेशियो निकालेंगे तब आएगा सेवन बाई फाइव, रिवर्स हो जाएगा। क्लियर है? अब इसको समझ लेते हैं कैसे, कैसे समझेंगे ये एनथ सेकंड और इसका मतलब क्या है, इसको समझ लेते हैं मेरे भाई। देखो एक पार्टिकल है, मान लो यहाँ से ये t बराबर जीरो से ये t बराबर वन सेकंड में यहाँ तक ट्रेवल करता है, इसके बाद t बराबर टू सेकंड में यहाँ तक ट्रेवल करता है, फिर ये t बराबर थ्री सेकंड यहीं तक ले लेते हैं हम। ये जो nth second या थर्ड सेकंड का मतलब क्या है यहाँ समझ लो। इस पार्टिकल ने t बराबर जीरो से वन तक जो डिस्टेंस ट्रेवल करी, मान लो x1, दो सेकंड में, यानी कि इनिशियल से दो सेकंड में, इनिशियल से दो सेकंड में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी x2, इनिशियल से तीन सेकंड में, इनिशियल से तीन सेकंड में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी x3। जब क्वेश्चन में बोलेगा थर्ड सेकंड में, यानी कि थर्ड सेकंड में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी, वो डिस्टेंस होगी ये वाली, यानी कि x3 minus x one, ये होगी x3 minus, sorry x3 minus x two, x three minus x, x two, ये हमारी कहलाएगी distance travelled in third second. Clear है? जब t बराबर जीरो से वन सेकंड में x1 डिस्टेंस ट्रेवल करी, टू सेकंड में जीरो से टू सेकंड में x2 डिस्टेंस ट्रेवल करी, जीरो से थ्री सेकंड में x3 डिस्टेंस ट्रेवल करी, तो जो थर्ड सेकंड की बात होगी ना, ये फर्स्ट सेकंड, ये थर्ड सेकंड सेकंड और ये थर्ड सेकंड, तो थर्ड सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल होगी वो ये होगी, that means x three minus x two, यानी कि ये वाली। सिमिलरली इसको आगे बढ़ा दो आप, भाई ये फोर्थ सेकंड हो जाएगा, तो फोर्थ सेकंड में टोटल यानी कि चार सेकंड में ये डिस्टेंस ट्रेवल हो जाएगी और ये होगी x4। तो अगर फोर्थ सेकंड की बात करेंगे, फोर्थ सेकंड की बात करेंगे तो ये हो जाएगी x four minus x three.
इन दोनों को जब आप सॉल्व करोगे ना तो ये इक्वेशन निकल के बनेगी। जब हम n के लिए बेसिकली n हम जनरल केस में निकालेंगे n के लिए, अगर मान लो यहाँ पर इस तरह से निकालेंगे, देखो चार माइनस तीन तीन माइनस दो सेकंड सेकंड के लिए निकालेंगे तो x two minus x one पाँच सेकंड में निकालेंगे तो S four minus S five minus S four six second के लिए निकालेंगे तो S six minus S five तो एक पीछे जा रहा है। तो अगर जनरल के केस में निकालेंगे एस एन के केस में निकालेंगे एस एन के केस में S N minus S N minus one इस तरह से हम इसको करते हैं। फॉर्मूला बिठाएँगे, जब फॉर्मूला बिठाएँगे तो हमें ये आंसर मिलेगा। क्लियर है? तो इस तरह से इसको समझते हैं। तो बहुत आसान सवाल था, ध्यान रखना क्वेश्चन में मिसप्रिंट भी है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है फाइव बाई सेवन जो है रेशियो करेक्ट है।